हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, welcome to Aara Easy Art. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब मज़े में होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं प्लेन बेडशीट से एक उसको बहुत ही खूबसूरत बेडशीट में कन्वर्ट करने जा रही हूँ। अगर आपको पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चलिए बिस्मिल्लाह करते हैं। फ्रेंड्स, ये देखिए, ये मेरे पास एक प्लेन बेडशीट है, ये कॉटन की बेडशीट है। इसमें मैं कुछ पेंटिंग करने जा रही हूँ और ये देखिए, ये बेडशीट्स के जो किनारे हैं वो निकल गए थे क्योंकि मैंने उसमें फ्रिल लगानी है। तो इन्हीं जो साइड्स हैं, ये नौ इंच की चौड़ाई और इसके 21 इंच लंबाई के मैंने इसके चार पीस कर लिए हैं और इस पर मैंने एक फ्लावर ड्रॉ कर लिया है, कुछ पत्तियाँ और कुछ फूल, और इसमें मैं ये पेंटिंग करने जा रही हूँ। फ्रेंड्स, आपको मैंने पहले एक वीडियो में पेंटिंग के शेड्स किस तरह से किए जाते हैं उसकी मैंने एक वीडियो डाली है। अगर आपको पेंटिंग करनी है तो, और अगर आपको नहीं आती है, बिगनर्स हैं तो आप उससे सीख सकते हैं, आती है तो फिर आप कोई भी फ्लावर ड्रॉ करके इस तरह से उस पर पेंटिंग करके किसी भी प्लेन चीज़ को खूबसूरत बना सकते हैं। और अगर पेंटिंग आप नहीं करना चाहते हैं तो आप कुछ पेच वर्क का काम कर सकते हैं उस पर, या कुछ कढ़ाई वगैरह कर सकते हैं। इस तरह से प्लेन जो भी कपड़ा है उसको आप इस तरह खूबसूरत बना सकते हैं। ये देखिए, ये मैंने पहले ग्रीन कलर, फिर मैंने येलो लेकर इसको लाइट शेड दे दी है और साइड में मैंने डार्क कलर कर दिया है। और इसी तरह से फिर मैंने वाइट से ये फ्लावर बनाए हैं। वाइट कलर पहले इसमें फिल कर दिया है पूरे फ्लावर में, और इसके बाद रेड कलर की जो एक लाइन सी मैंने दी है और उसके बाद उसको ब्रश से मैंने शेड दे दी है। तो इस तरह से आप बहुत आसानी से किसी भी प्लेन चीज़ को खूबसूरत बना सकते हैं। तो इस तरह से हमने सभी कुशन्स और पिलो और बेडशीट पर इसी तरह से पेंटिंग कर लेनी है। ये कपड़ा बचा हुआ था तो मैंने इससे कुशन बनाने के लिए इसको कट किया है। तो ये नाइन और नाइन एटीन इंच दो पीसेस के हो गए हैं, तो थोड़ा इसमें कम पड़ गया है, तो उसके लिए मैं दूसरे कपड़े को यूज़ करूँगी। ये देखिए, इस तरह से ये हमारी जो पेंटिंग है ये कंप्लीट हो गई है। ये चारों पीसेस में मैंने इस तरह से ये पेंटिंग कर ली है। और ये ग्रीन कलर का मैंने तीन इंच का जो कपड़ा है वो इसके बीच में ऐड कर लेना है, ताकि हमारे ये twenty inch twenty one inch के जो ये है, ये देखिए, ये हमारे चौकोर बन गए हैं कुशन। अब मैंने ये एक स्ट्रिप ली है इसकी तीन इंच की, और इसको हमने इस तरह से साइड से मोड़ लेना है। और मोड़ने के बाद ये देखिए, हमने चार पीसेस लिए हैं इसके। ये जितनी ट्वेंटी वन इंच इसकी लंबाई है, तो मैंने इसमें ट्वेल्व इंच एक्स्ट्रा लेकर इसको स्ट्रिप को कटिंग की है। और इसमें फिर हमने कच्चे टाँके की तरह इस तरह से कर लेना है और इसमें थोड़ी सी चुन्नटें दे देनी है इस तरह से कच्चे टाँके की तरह। फिर हमने धागे को खींच लेना है तो इसमें ये चुन्नटें आ जाएंगी।
तो ये देखिए, ये चुन्नटें आ गई हैं इसमें और इसको फिर हमने ये जो कुशन कवर है, इसके किनारे पर हमने इसको रख लेना है और इस तरह से इसमें पूरे में सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमने पूरी सिलाई लगा ली है। इसके बाद हमने इसको अंदर फोल्ड करना है। ये देखिए, और इसके ऊपर फिर हम ये दो पीसेस हम रखेंगे, बीच में इसमें चेन अटैच कर लेंगे। इसकी लंबाई चौड़ाई 21 इंच होनी चाहिए और इसमें चेन अटैच करने के बाद हम इसके चारों तरफ़ सिलाई लगा लेंगे। जो हमने फ्रिल लगाई थी उसको हम अंदर मोड़ के रखेंगे। ये देखिए सिलाई लग गई है। अब हम इसे सीधा कर लेंगे। ये देखिए एक बहुत ही खूबसूरत कुशन हमारा कवर रेडी हो गया है। और ये देखिए ये बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। ये देखिए छोटे पीसेस हमारे बहुत खूबसूरत कुशन कवर में कन्वर्ट हो गए हैं। और ये देखिए इसमें मैंने अब पिलो कवर में भी इधर मैंने फ्लावर ड्रॉ किया है। एक कुशन में पिलो कवर में मैंने लेफ़्ट में और एक में राइट में मैंने फ्लावर को ड्रॉ कर लिया है। उसकी पेंटिंग करके सेम तरीके से मैंने इस पर फ्रिल लगा ली है और इसके बाद इसका बैक जो है वो हम लगाएंगे दो पीसेस में और फिर इसी तरह से हम चारों तरफ से सिलाई लगा लेंगे और इधर की साइड हम खुला रखेंगे जिससे हम पिलो इसमें डाल सकें। और ये देखिए अब हमने इसकी सिलाई लगा लेनी है और ये हमारी सिलाई लग गई है और हमारा ये पिलो भी रेडी हो गया है। तो इसी तरह से ये देखिए, ये मैंने जो बेडशीट है उस पर भी ये पेंटिंग कर ली है और पेंटिंग आप मेरे शेड्स मेरे दूसरे वीडियो में देख सकते हैं। इसमें जो नीचे की साइड है उसका हमने नाप लेना है, वो 21 इंच है, तो उतनी लंबाई का हमने फ्रिल कट करना है 21 इंच का। तो ये देखिए, ये मैंने इसके लिए ग्रीन पाँच इंच, पाँच मीटर का मैंने ये ग्रीन कपड़ा लिया है और ये 21 इंच इसके बीच में से हमने कट कर लेना है और 21 इंच की लंबाई हमने इसकी जो है चौड़ाई रखनी है और लंबाई हमारी पूरे हमने पाँच मीटर को कट करके हमारे दस मीटर बन जाएंगे। और इसके साइड्स में ये देखिए, ये हमने कट कर लिए हैं। इसके बाद इसकी जो साइड्स हैं इसमें हमने या तो पीको करनी है या इस तरह से मोड़ कर सिलाई लगा देनी है। मैंने पीको करवाई है, वो बहुत खूबसूरत लगती है। इस तरह से ये जो पीछे का हमारा है, हम ऊपर जहाँ पर हम तकिया लगाते हैं उधर की साइड हम फ्रिल नहीं लगाएंगे, बाकी तीनों साइड में लगाएंगे। साइड हम मोड़ लेंगे। मोड़ने के बाद ये जो हमने पीको की है, पीको की साइड हम ऊपर रखकर इस तरह से हम ये देखिए एक एक करके ये इसमें चुन्नटें लगाकर इसमें सिलाई लगा देंगे। पूरे तीनों साइड में हम इसके जो बेडशीट है इसमें हम ये लगा देंगे। ये देखिए इस तरह से हमने ये सारी चुन्नटें लगाकर, सिलाई लगाकर ये फ्रिल इस पर लगा दी है बेडशीट में और ये बहुत ही खूबसूरत लग रही है। जो ये फ्रिल है ये ऊपर से जब आते हैं ना पीको तो ये बहुत खूबसूरत लगता है। और ये देखिए इस तरह से हमारा ये जो प्लेन बेडशीट थी वो एक बहुत ही खूबसूरत सेट में कन्वर्ट हो गया है। ये देखिए, अगर आपको पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching.